आज रबड़ का इस्तेमाल कई जगहों पे होता है, पर क्या आप रबड़ के बिना दुनिया को इमेजिन कर सकते हो? एक समय ऐसा था जब रबड़ प्लांट साउथ अमेरिका के सिर्फ़ ब्राज़ील में पाए जाते थे। तब ये व्यक्ति, जिनका नाम है अलेक्जेंडर, रबर प्लांट के कुछ सीड साउथ अमेरिका से स्मगल करके एशिया में ले आए। और उस समय साउथ अमेरिका की पूरी वर्ल्ड में रबड़ इंडस्ट्री पर मोनोपोली थी। और उस समय रबड़ का पूरी दुनिया में सबसे बड़ा यूज़ डिस्कवर हुआ था टायर्स बनाने में। अब वो टायर्स चाहे कार के हों या प्लेन्स के हों। और ब्रिटिशर्स इस मोनोपोली को तोड़ना चाहते थे, इसलिए उन्होंने सर हेनरी अलेक्जेंडर विकम को वहाँ से रबड़ प्लांट के सीड्स को स्मगल करके लाने को कहा, जो कि बाद में एशियाई कंट्रीज़ में लगभग सत्तर हज़ार सीड्स को स्मगल करके लाए। और बाद में इन सीड से लगभग 35 साल तक एशियन कंट्रीज़ में रबर प्लांटेशन करने की कोशिश की गई, पर्टिकुलरली श्रीलंका और मलेशिया में। और धीरे धीरे इन एशियाई देशों में रबर प्लांटेशन ग्रो करने लगा और उधर साउथ अमेरिका के ब्राज़ील में एक डेडली वायरस फैल गया, जिससे सारी की सारी रबर प्लांटेशन को खराब कर दिया, खत्म कर दिया। क्योंकि इस वक्त तक एशियाई देशों ने रबर प्लांटेशन को ग्रो करना सीख लिया था, इसलिए रबड़ की सप्लाई पूरी दुनिया में रुकी नहीं।